हेलो दोस्तों, Bharat updates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज है एक जून 2021 और आज की चौदह पंद्रह अपडेट्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी इस वीडियो में। तो जैसे कि आप थंबनेल के ऊपर देख ही रहेंगे, इसके अलावा और भी अपडेट्स हैं जो आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएंगी। ओके, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं फिर पहली अपडेट से। ओके चलिए, तो ये रही हिमाचल में कोरोना केस में गिरावट, 24 घंटों में सात सौ इकहत्तर केस, दो हज़ार एक सौ सतासठ हुए ठीक। कांगड़ा में दो सौ अठारह, मंडी में एक सौ तेरह, ऊना में निन्यानवे, सिरमौर में सतासी, हमीरपुर में पचहत्तर, शिमला में चौंसठ, बिलासपुर में बावन, चंबा में उनचास, किन्नौर कुल्लू में इकतालीस, सोलन में बीस, आज उन्नीस हुई मौतें। कुल मृतकों की संख्या तीन हज़ार एक सौ सत्ताईस, कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख नब्बे हज़ार तीन सौ तीस, एक्टिव केस हैं तेरह हज़ार छः सौ इक्कीस और अब तक जो है एक लाख तिहत्तर हज़ार पाँच सौ साठ जो है लोग ठीक हो चुके हैं। दोस्तों ये है कोविड नाइन्टीन की ऑफिशियल अपडेट। ओके चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, तेईस हज़ार आठ सौ छत्तीस लोगों को लगी वैक्सीन, केंद्र से खुराकें आने पर तय होगा जून का शेड्यूल। तो दोस्तों यहाँ पर जो है अट्ठारह से चालीस साल के जो लोगों लोग हैं उनके लिए अभी उनको इंतज़ार करना पड़ सकता है टीके के लिए, क्योंकि टीका I think जो यहाँ पे वैक्सीन आई थी वो ख़त्म हो चुकी है और अभी जो है इस माह के अंतिम शेड्यूल की कोरोना वैक्सीन लगाई गई है। इस वर्ग के लिए एक लाख सात हज़ार डोज मिली थी, इसमें से एक लाख तीन हज़ार डोज जो है लगा दी गई है। एक हज़ार के करीब डोज ख़राब भी हुई है। सरकार के पास ढाई से तीन हज़ार के करीब डोज बची है। जून का शेड्यूल दोस्तों अभी तक नहीं तय हो पाया है, क्योंकि अभी तक वैक्सीन का ही कुछ पता नहीं है। ठीक है, कारण केंद्र और सीरम इंस्टीट्यूट से डोज ना आना है। जैसे ही डोज आएगी सरकार शेड्यूल जारी कर देगी। ऐसे में युवाओं को इंतज़ार करना पड़ सकता है। राज्य भर जो है राज्य भर में जो है दो सौ बावन केंद्रों पर सुबह दस बजे से वैक्सीन लगनी शुरू हुई। ओके, तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। अभी आपका जो है शेड्यूल नहीं आया है, अभी ये शेड्यूल बताएंगे जब वैक्सीन अवेलेबल होगी। अभी वैक्सीन नहीं है तो ये शेड्यूल अभी तक नहीं बता रहे हैं। जब वैक्सीन अवेलेबल हो जाएगी यानी कि आ जाएगी तब आपको ये शेड्यूल जो है बता देंगे कि कब कब क्या क्या बुकिंग होगी। ठीक है, तो ये लेटेस्ट अपडेट है। नेक्स्ट अपडेट आप पूछ रहे थे इसके बारे में कि कब बुकिंग होगी नेक्स्ट जो है, तो अभी उसका शेड्यूल आना है। ओके चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, प्रदेश में सैंतीस दिन बाद कोरोना से हुई सबसे कम इक्कीस लोगों की मौत। तो ऑफिशियल में अठारह कितने देखे हमने वो थी, और ये है न्यूज़ में। तो इससे पहले चौबीस अप्रैल को तेईस और बाईस अप्रैल को बीस लोगों ने तोड़ा था दम। तो ये कुछ यहाँ पे अपडेट है दोस्तों। इसके अलावा मैं बात कर लूँ कि ये तो मैं बता ही चुका हूँ। तो ब्लैक कांगड़ा में ब्लैक फंगस से दो मरीजों की मौत, तो यहाँ पे ये भी एक अच्छी खबर नहीं है यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि ये भी ब्लैक फंगस भी बहुत ज़्यादा अभी फैलने फैल रहा है धीरे धीरे करके। ठीक, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, बैंकों के लिए एक न्यूज़ है दोस्तों। बैंकों में आज से जो है दो बजे तक मिलेंगी ग्राहकों की सेवाएं। पहले जो है एक बजे तक ही मिल रही थी, बट अभी जो है दो बजे तक मिलेंगे, क्योंकि अभी जो है बैंक होंगे चार बजे बंद। पहले दो बजे हो रहे थे तो एक बजे तक आपको सुविधा मिल रही थी दस से एक, और अभी चार बजे बैंक बंद होंगे और दो बजे तक जो है आप इसमें लेन देन कुछ भी है वो कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा पचास फीसदी स्टाफ को ही बुलाने का भी लिया है फैसला। छः जून तक जारी रहेगी व्यवस्था, राज्य स्तरीय बैंकर्स समिति ने लिया फैसला। तो ये भी दोस्तों एक लेटेस्ट अपडेट है। आप पूछते हो कि बैंक का क्या है, तो बैंक का पहले टाइमिंग दस से एक थी, अब दस से दो बजे तक जो है ये ओपन यहाँ पे रहेगा, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। बाकी आपको पूरी प्रॉपर तरीके से वहाँ पे मास्क वगैरह पहन के जाना पड़ेगा बैंकों में। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, बिजली बिल और शटडाउन का मोबाइल पर आएगा एसएमएस। तो उपभोक्ताओं को बोर्ड की वेबसाइट पर अपलोड करना होगा, करवाना होगा मोबाइल नंबर। कोरोना संकट के बीच उपभोक्ताओं की सुविधा के लिए बोर्ड ने शुरू की सेवा। तो दोस्तों यहाँ पर जो है राज्य बिजली बोर्ड के विद्युत आपूर्ति से संबंधित शटडाउन, विद्युत बिल, बिल भुगतान व अन्य आवश्यक सूचनाएँ उपभोक्ताओं को उनके मोबाइल पर फ़ोन पर मिलेंगी। कोरोना संकट के बीच उपभोक्ताओं को घर बैठे सुविधा देने के लिए बिजली बोर्ड ने ऑनलाइन सेवा शुरू की है। हिमाचल प्रदेश राज्य बिजली बोर्ड लिमिटेड से इन सभी आवश्यक सूचनाओं को प्राप्त करने के लिए सभी प्रदेश के जो हैं सभी विद्युत उपभोक्ताओं को अपना नाम, पता, ईमेल और नंबर जो है विद्युत उपमंडलों कार्यालय या बोर्ड की आधारिक वेबसाइट पर रजिस्टर्ड करवाना होगा, ठीक है। तो W W W dot H P S C B dot in पर आपको रजिस्टर्ड यहाँ पे कराना होगा, जो उनकी वेबसाइट होगी ऑफिशियल वाली, ठीक है, वहाँ पर। ओके, जो इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट है H P S C B L, ठीक है, वहाँ पर। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, पाँच घंटे खुली सभी दुकानें, बाज़ारों में सामान्य रही भीड़। सुबह नौ से दोपहर दो बजे तक खुली दुकानें, पच्चीस दिन बाद सरकारी कार्यालय में भी पहुंचा तीस फीसदी स्टाफ। सैलून, तो कौन कौन सी दुकानें यहाँ पे ओपन जो है दोस्तों होंगी? सैलून, रेडीमेड गारमेंट्स, मनियारी, स्टेशनरी की दुकानें और शराब ठेकों पर थोड़े ज़्यादा दिखे ग्राहक। मौसम ने भी रोके लोग। तो ये कुछ दोस्तों भी सारी दुकानें खुली होंगी, सैलून वालों की भी सभी, ठीक है। इसके अलावा बाज़ार में पहुंची तो महंगाई से जूझे लोग, सरसों तेल, अनाज और निर्माण सामग्री के दाम बढ़े। ओके, विभागों ने जारी किए रोस्टर, आज से तय संख्या में आएंगे कर्मचारी। तो ये गवर्नमेंट जो लगे हुए हैं उनके लिए यहाँ पे रोस्टर जो है बनाया गया है। ओके, और ये भी आपको बता दिया, सैलून वगैरह सब कुछ ये खुले रहेंगे, सभी तरह की दुकानें। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, तकनीकी विश्वविद्यालय लेगा ऑनलाइन परीक्षाएं, आठ तरह के शुल्कों में पचास फीसदी छूट। तो ये दोस्तों मैं आपको कल एक स्पेशल वीडियो में बता चुका हूँ। तो सैंतीस सौ रुपये की राहत, सैंतीस हज़ार चार सौ रुपये तक चुकानी होगी पूरी ट्यूशन फीस। तो ये फ़ीस उनको चुकानी ही पड़ेगी। बाकी ये थोड़ा बहुत इन्होंने माफ़ किया है, सैंतीस सौ रुपये ये माफ़ इन्होंने किए हैं।
आ, मतलब आधा किया ये भी, इसके चौहत्तर सौ रुपये बनते हैं, बट इसमें से आधा इन्होंने जो है यहाँ पे माफ़ किया है फिफ्टी परसेंट ही। बाकी जो सैंतीस हज़ार चार सौ रुपये फ़ीस है वो पूरी इनको देनी पड़ेगी। ओके, तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है और ऑनलाइन पहली बार ये परीक्षाएँ जो है ऑनलाइन करवाने जा रहे हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, बल्ह नहीं दूसरी जगह बने एयरपोर्ट। तो किसान संघर्ष समिति ने मंडी एयरपोर्ट के खिलाफ फिर की आवाज़ बुलंद। ओ एल एस सर्वे में बल्ह में दो हज़ार एक सौ पचास मीटर रनवे ही संभव चाहिए, तीन हज़ार एक सौ पचास मीटर रनवे। तो यहाँ पर जो है इन्होंने कहा है बल्ह बचाओ किसान संघर्ष समिति ने मंडी एयरपोर्ट के विरोध में फिर से आवाज़ बुलंद कर दी है और इनका कहना है कि बल्ह नहीं किसी दूसरी जगह जो है ये एयरपोर्ट बनना चाहिए। ओके, तो दोस्तों ये यहाँ पे अपडेट है। चलिए नेक्स्ट अपडेट देखते हैं। ये रही, मई से सामान्य से चार फीसदी कम बरसे बादल। तो समर सीजन में एक मार्च से इकतीस मार्च तक प्रदेश के प्रदेश में ग्यारह फीसदी हुई कम बारिश। मंडी, सोलन, शिमला, सिरमौर और कुल्लू जिला में हुई सामान्य से अधिक बारिश। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। और एक मार्च से इकतीस मई तक प्रदेश में सामान्य से ग्यारह फीसदी कम बारिश यहाँ पे रिकॉर्ड हुई है। और ये कुछ दोस्तों यहाँ पे अपडेट है, पूरा आप देख सकते हो, ठीक है, पूरा पढ़ना चाहते हो यहाँ पे पढ़ सकते हो। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। दोस्तों जे ओ ए अकाउंट्स की लिखित परीक्षा का परिणाम घोषित हो चुका है। जो स्क्रीनिंग ऑब्जेक्टिव स्क्रीनिंग टेस्ट हुआ था उसका आठ सौ पंद्रह पोस्ट कोड, ठीक है, और इसका रिजल्ट जो है अभी आ चुका है। ओके, तो अभी जो है पाँच और छः जुलाई यहाँ पे लिखा नहीं है, हाँ पाँच और छः जुलाई को जो है इनका जो है क्या होगा, मूल्यांकन होगा, यानी कि इवैल्यूएशन होगी। ओके, तो ये दोस्तों एक इंपॉर्टेंट अपडेट है यहाँ पे। और चलिए अभी नेक्स्ट अपडेट देखते हैं। तो ये रही, मशीन से चेहरे की पहचान कर लगेगी अब अफसरों और कर्मियों की हाजिरी। तो पंद्रह जून तक ट्रायल आधार पर हाजिरी लगेगी, कोरोना से बचने के लिए फैसला। सचिवालय में आज से शुरू होगा काम, बायोमेट्रिक मीट्रिक से लगती रही है हाजिरी। ट्रायल सफल रहा तो भविष्य के लिए इसी तरह कर दी जाएगी व्यवस्था। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है, ठीक। चलिए नेक्स्ट अपडेट देखते हैं। ये रही दसवीं के परिणाम और बारहवीं की परीक्षा पर आज दोस्तों चर्चा होने वाली है। तो Himachal Pradesh board of school education Dharamshala Dharamshala की तरफ से जो दसवीं कक्षा का रिजल्ट और बारहवीं कक्षा की परीक्षा करवाने के लिए मंगलवार को बैठक करेगा। बोर्ड अध्यक्ष की अध्यक्षता में होने वाली इस बैठक में अधिकारी अपनी मौजूदगी दर्ज करवाएंगे। बैठक में दसवीं का रिजल्ट और बारहवीं की परीक्षा का संचालन करने के लिए योजना बनाई जाएगी। ओके, तो ये दोस्तों यहाँ पे देखेंगे किस तरह से इनको प्रमोट करना है, क्या-क्या यहाँ पे जो है हमको तरीके अपनाने हैं, ठीक है, जो मतलब प्रमोट करना हम विद्यार्थियों को उनके लिए। और बाकी प्रमोट के अलावा बारहवीं की परीक्षा के संचालन के लिए डेट शीट बनाने सहित अन्य विषयों पर चर्चा जो है आज जो है होने वाली है कि किस तरह से इनके एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए जाएंगे।
चलिए दोस्तों अभी मैं आपको बताता हूँ जो कुछ अपडेट्स थी आप ही की तरफ से कुछ यहाँ पे क्वेश्चन आते हैं तो उनका मैंने यहाँ पे ले लेता हूँ, ठीक है। तो आपका पहले था, हाँ, अब वैक्सीन स्लॉट आपको बता दिया मैंने कि नहीं बताया? हाँ, वैक्सीन स्लॉट का आपको बता दिया, ये बता दिया, अच्छा दसवीं का भी बता दिया, ओके, इसका रिजल्ट ओके। दोस्तों H P U B Ed entrance exam online होगा या ऑफलाइन? दोस्तों अभी तक तो ये ऑफलाइन ही होता है, जितनी बार भी हुआ है ये ऑफलाइन ही एग्ज़ाम हुआ। ये आप ही की तरफ से क्वेश्चन आया हुआ था कि एच पी यू का जो बी एड एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन। दोस्तों ये ऑफलाइन ही एग्ज़ाम होता है, ठीक है, ऑफलाइन ही एग्ज़ाम होता है ये। तो अभी देखेंगे ये एग्ज़ाम कब तक होता है, ठीक है। पाँच जून को हो सकता है कोई ना कोई फैसला लें आपके बारे में। इसके अलावा बात कर लूँ, क्या H P U second fourth six semester के एग्ज़ाम भर रहे हैं? नहीं दोस्तों, अभी तक तो जो वेबसाइट है उसके ऊपर वही डेट लिखी हुई है बीस मई दो हज़ार इक्कीस, और कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन अभी एग्जामिनेशन फॉर्म भरने का नहीं आया हुआ है। मुझे पता है कि आप लोग जो है बहुत ज़्यादा टेंशन ले रहे होंगे, तभी ये आप क्वेश्चन कर रहे हो कि सेकंड फोर्थ सिक्स के एग्ज़ाम कब भरेंगे। दोस्तों इसके लिए मैं आपको बता दूं, जो स्पेशल चांस होता है ना, गोल्डन चांस दो हज़ार पंद्रह वालों के लिए या इससे पहले तेरह चौदह पंद्रह वालों के लिए, तो उनके लिए पता क्या, आई थिंक मीटिंग होती है और उस मीटिंग में फिर ये फैसला लेते हैं कि हाँ इनको ये चांस देना चाहिए। पिछली बार आपको फर्स्ट थर्ड फिफ्थ का मिला था गोल्डन, अभी सेकंड फोर्थ सिक्स का मिलेगा। तो अभी उसके लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया हुआ है, तो अभी जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा तब वो जो है आपकी आईडी पूरी तरह से ओपन होगी। अभी क्या था, इन्होंने डेट तो लिख दी थी ऊपर वेबसाइट के ऊपर कि बीस मई दो हज़ार इक्कीस लास्ट डेट है फॉर्म भरने की, बट उसके ऊपर बहुत सारे स्टूडेंट्स ये कह रहे थे कि यहाँ पर जो है ऑप्शन ही नहीं आ रहा था सेमेस्टर सेलेक्ट करने का। तो अगर ऑप्शन नहीं आ रहा था मतलब अभी तक नहीं स्टार्ट हुआ भरना, ठीक है। तो जब भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा आई थिंक उसके बाद ही ये फॉर्म भरना स्टार्ट होंगे, ठीक है। जैसे आएगा मैं आपको बता दूंगा, उसके बारे में आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ओके। तो यही था दोस्तों आज के कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.